यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ जरके दिखाई है और तब पीम को चैलेंज दिया है लेकिन उस चैलेंज से पहले ही सरकार ने जनता को एक सोगात दे दी जो सुबह साट पैसे की ती और शाम होते होते एक पैसे पर आ गई इससे साबित हो गया कि एक पैसे की प्यमत है और कितनी है जाकर पूछिये सरकार से पूछिए उनके प्रवक्ताओं से, पूछिए इनके निताओं से, और पूछिए इनके मंत्रियों से, जवाब मिल जाए तो हमें भी बताईएगा, फिलहाल कॉंग्रेस का मंत्र सुन लीजिए, क्योंकि वो अब विपक्ष में है. हर रोज ये पहली बार हुआ है, आप देख लीजिए पिछला इतिखास उठाकर, जो हमारे किलाफ ये बजा बजा के ड्रॉम, बाजे, नाचना, महिंगाई के खिलाफ एक बार ड्रामे किया करते हैं, इनके शिर्शनेता, भारतिये जिनता पार्टी के, आज कहां गए इनके दोल बाजे नगाडे, जो हर रोज ये कीमत बढ़ा रहे हैं, और आज जो देश के साथ ऐसा मजाक हुआ है, एक पैसे की कीमत इन्हों ने दोबारा बता दी है, कि एक पैसे की कीमत है, एक पैसा कम करना तेल का, वो देश को इतनी बड़ी सौगात दी है, मुझे पूरा वि पिश्वास रखेंगे, उनके साथ इसके लिए बहुत बहुत उनके शुक्र गुजार होंगे, कि एक पैसा कम हुआ है, कॉंग्रेस की बात तो ठीक है, लेकिन जो कदम के रज़ सरकार में उठाया है, वही कदम कॉंग्रेस भी उठा सकती है, जिन राज्यों में उनकी सरका है, वहां के मुख्यमंतियों से कह सकती है, कि बैट घटा दीजिए, पूचा भी राहत दे दीजिए, लेकिन ऐसा अभी तक तो कॉंग्रेस ने नहीं किया है, और नहीं शायत करेगी, क्योंकि आम आदमी से किसका सरोकार है, रणाई तो बस सत्ता की है, और पैट्रोल की कीम से 2 रुपे कम करने पर, और अगर एक्साइज यूटी बड़ी रखती है, तो उसी जाप से उस पर जीएस्टी या वैट का असर बढ़ता, तो बढ़ जाता है, जाम, गवर्मिंट कप्रोमाज तो करें, स्टेट गवर्मिंट कम प्रोमाज तो करें, कि जीएस्टी का या व नहीं, कोई फरक तो पड़ेगा, नहीं, अब भूगत ना पड़ेगा, जब गाडिया रखी हुई है, जनता के साथ कौन मजाग नहीं करता, सब ने अपने-पने हिसाब से कभी ना कभी इसका इस्तेमाल तो किया ही है, लेकिन ट्विटर पर फिटनेस-फिटनेस खेलने वा दें, तो क्या राज्य सरकारें वैट कम करके जनता को कुछ राहत देंगी, क्या कॉंग्रेश शासित राज्यों से राहुल गांधी कहेंगे, कि अपने यहां वैट कम कर दीजे, फिर अगर वो सालकव पर उतरेंगे तो अच्छा लगेगा, पिये मोदी भी चैलेंज एक्स करके कम से कम अपनी राज्य सरकारों से कहेंगे कि वैट कम कर दो, फिर भाशर देंगे तो अच्छा लगेगा, लेकिन आपके और हमारे अच्छा लगने से क्या होता है, सवाल तो ये है कि क्या ये सब सरकारों को अच्छा लगेगा, पकारालम तुर्की, खबरें अभी तक एक पैसा पेट्रोल और डीजल में कम करके कही न कहीं जनिता से मजाग किया गया है और इसी के बाद बहुत चिड़ चुके है विपक्षी नेता एक बार फिर से सत्ता पक्ष को घरने के तयारी में लग चुके है और वहीं अगर बात करें पेट्रोलियम मंतरी धरमेंदर प्र सरकार को कोई ठोस फॉर्मूला इसका ढूंडना है लेकिन अभी तक सरकार सर्फ बातें और दावे करती ही नसर आई है करनाटक चुनाओ के बाद लगातार पैट्रूल और डीजल की जो कीमत इक है वो आस्मान को चुर रखी है अब आदमी और खास तोर पर मिडल क्लास जो लोग है उनकी लीए एक पैसे की कीमत क्या है जो बाजार है वो इसा कैसे कैसे देखता ख्यों सरकार की रेवेनु पर कितना आसर के अजाने की बराबर है क apostle करेंगे में और सब्सक्राइब करेंगे फास सब्सक्राइब काई एक हमारे प्रोग्राम सब्सक्राइब कि अछी से किया था доव में टेट्र और डीजल को लाया जाएं कि पर्फो जो आज के पादां है कैरल पां के एक पता गजो चीफ मिनिस्टर वोय है तुम अछने यह अच किया आप उपेंसला को आफिट्रों के चोने को एकará रुपया ने कम किया है और एक रुपया पर यह इतना काफी नहीं है क्योंकि आज जो पेट्रोल की इंटरनेशनल मार्कमेट में जो वैल्यू है वो बैरल असी रुपे से च्छासट रुपे पर आ गया है वो चोदा रुपे कम होने के बावजूद भी हम ताज़ा आकणा बता रहे हैं यह च्छासट रुपे रुपे के आसपास है यह असी रुपे से पिछले हफते की असी रुपे था आज यह च्छासट रुपे तो चोदा रुपे तो मार्क तो में इंटरनेशनल मार्केट में तो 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 नहीं करीकित की बाएं करीन नहीं मिल पा रही है वो इसलें इन नहीं मिल पा की से हम मेइन क्राई दिधुक्ट में इन सब्सक्रिखश में कौनिंच नीचे ऐना चीब छग़िए जो इंट्रिशन मार्केट में जो देम नर्ट इसका कोई बेनेफिट आम आदमी को नहीं जाएंगे जब करनाटक के चुनाव थे तो 20 दिन जो है दाम नहीं बढ़ा गए क्या उसकी भरपाई की जा रही है वो अब आप यह जो आज एक रुपया कम हुआ है 16 दिन बाद हुआ है एक पैसा एक पैसा है वह 16 दिन बाद हुआ है तो अब देखते हैं कि केरला को कैसे फॉलो किया जाता बाकी स्टेट मैं एक्जामपल लेता हुआ हर्याना की जिए लेड़ बाई पीजेपी उन्हें यह सबक लेना चीए और अपने दाम कम करने चीए पंजाब में जैसे राहुल गांदी जी कहते हैं कि मैं चैलेंज देता उसके बाद सवाल कीजिएगा मोधी सरकार से मैं यह कहना चाहती हूं कि अंतराष्ट्रे वाजार में इस समय ते क्रूड ऑल की किम्ते अपने नियूंतम स्थर पे चल रही है और उसके बावजूत तेल हमें इतना महंगा मिल रहा है कहने कार्थ यह है कि सरकार नहीं चाहती सरकार अपनी जेग बंढ़ रही है सरकार अपना मुनाफ़ए और साथ के साथ तेल कंपनियों को लाप पोचा रही है तीहतर रुपे में 35 रुपे टैक्स के जा रही है तो हमारा प्रोसी राट देश है पकिस्तान वहाँ पे 46 रुपे तरामें पैसे है तेल की की मत जो साउ है इकीस राप्याजेंब पर आपनी पर चला रही है तो केंदर सरकार पर रहा है और पंजाब कोई और में पीष्ट की जाहां कि यह जहां-जहां गांगी करने की कांग्रेस जहाँ जहां जहां है वहां लोगों को राहत है जहां BJP सत्ता में वहां महंगाई बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है लेकिन पंजाब का नाम रेके आप 21 राज्यों को तो मत भूल में ना आप एक उधारण पेश किजिए ना जैसे कि केरल ने पेश किया है उन्होंने को दिखा विजिया लेकिन मैं यह चाहती हूं कि आप सबकार पर दबाव बढा के आ आंगरेश जहां सब्ता में एक है वहां तेल की कीमते कम क्यों नखी करते आप लोग नहीं मैं बिल्कुल जाती हूं कि पंजाब सरकार बिल्कुल सामने आये और केंद्र पे दबाव नाए और दूसरे पर देशों पे दबाव बनाए और एक उधारन पेश करें मैं कि कहां कहां तेल का खेले जोगी राम जी क्या लगता है कि सरकार की नियत में खौट है कि पहले तो कॉंग्रस को रिजेक्ट पब्लिक ने क्यों किया कॉंग्रस ने भी कभी नहीं माना लोगों एजिटेशन भी किये और बीजेपी वालन दार्द नगन होके जो भी ड्रामे किये यह किये लेकिन कभी भी कॉंग्रस ने भी नहीं सुचा कि वह जो आहम आदमी को इसका फायदा मिले और बीजेपी से लोगों को बीजेपी से नहीं ऐसा नहीं था बीजेपी से नहीं एक बार कहा दिये पार्लियमेंट का सैसिन चल रहा उसके बाद सब्सक्राइब तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि 105 फिसदी बढ़ोतरी हुई है चार साल के दोरान करी परी नो रुपैसे 19 रुपैसे हो चुका जोगर आप बोल रहे थे मैं बोला ने एक मिट सुनिए अगर कॉंग्रेस ऐसा करती तो यह समय ना आता के विक कॉंग्रेस क को रिजेक्ट करके तब बीजेपी की तरफ जंता गई थी इसलिए गई थी कि अच्छे दिन लेके आएंगे इन्होंने बाद में यह सोचा कि अभी जब कॉंग्रेस को किसी ने नहीं पुछा होगा इतने साल तो हमें कौन पूछने वाला इन्होंने वह सिस्टम शुरू कर और प्रधानमंत्री कि कर रिक परसूं की स्टेट मेंट है हमने बारा करोड़ लोगों को वितियर साहिता देकर रोजगार दिया है और कितने को च्छे लाग करोड़ का ने का किसी का रोजगार चल जाएंगा ने सरकार का ये भी है कि डे टू दे तो होने नहीं चाहिए हम तो उसका एफेक्ट 10-12 दन लगते हैं वो मिट्रियल आएगा प्रसेस होगा उसके बाद उसका फरक पड़ेगा अगर आज रेट कम हुए कि आज ही हमारे पास आज आज है क्या हो उसमें समय लगेगा तो इसमें 15-20 दिन का पर गैप होना चाहिए तो इसमें कोई दोराई नहीं समझा लंबे समय से सरकार ने एकसाइस ड्यूटी को कम नखी किया गया है और माग यह भी किजा रखी है कि दियस्टी में शाविल कर लिया जाए जो तेल की जो कीमति हैं उससे कंट्रोल में आ सकती हैं लेकिन सरकार इस पर भी फिलहाल तक विचार करती नजर नहीं आ जब यह देंगे तो की किमते कम होंगी और तोफे भी देंगे और यह अब की बार लोगों ने मन बना लिया कि थर्ड फरंट ही है देखो पहले मुराजी दिसाइजी थे जब थर्ड पर यहां को बने जनता दलके चले ठीक है तो यह दोनों को यह सोच रहे हैं कि वी ऐसी च जुड चुके हैं गुटा तब क्या एक पैसा काफी है कव ज़ना जयती जी थोड़ा सामें इस्टोरिकल फेक्स के दर्व जाना पड़ेगा जब से पैट्रोल आप सुब जानती है कि पट्रोल प्राइज दूर्च के अदीन हैं जैसे-से इंटरनेशनल मर्कित में प्राइ है मैं भी मानतों इस बात को प्रम्तु गोवर्मेंट इस में प्रोसेस में है और आप देखेंगे कुछी दिनों में गोवर्मेंट बहुत बड़ी रहात अपने देश्वास्य को देने वाली है अंतरास्ट्रिय बाजार में जब कच्छे तेल की कीमते कम होती है उसके हिसाब स अगर आप देखें तो पिछले कुछ टाइम से लगातार तेल की किमतों में तेजी आई है जब भी तेल की कीमतों में तेजी आती तो हमारा रुपया भी कमज़ूर होता है तो उसकी वेसे हमें ज्यादा पेमेंट करनी पड़ती है आप क्या क्रूड ओयल की कीमत अभी जान करें दिये ताज़ा कि 660 रुपय प्रती बैरल हो चुका है लेकिन एक पैसा घटाते हैं सर्थ क्या मज़ा करें सरा देखिए अभी जो इने लों के परवक्ता बैठेते तो वो बता रहे थे कि जो प्राइज आते है उसको जो श्टोक होता है उसमें आने में समय लगता है म करें के मुख्यमंदरे एक रुपया कम किया है सर एक उधारन पेश किया चैलेंज दिया है परधान मंतरी को क्या आप चैलेंज लेंगे आप अपने राज्यों में क्या कम बिल्कूल आपनी के दिन से लगाता नियुक्त आप बता दूं कि जो यह विपक्षी पार्टी यह स पंजाब में में ऑपोजिशन पार्टी कांग्रेस है पंजाब चंडिगर और हर्याना में साथ से आठ रुपे का तेल का डिफरेंस है चार साल में 31 डॉलर कीमते कम हुई है अगर आज हम पेट्रोल 80 रुपे दे रहे हैं या 79 रुपे दे रहे हैं तो कुछ चीज़े जो हैं हम लोगों को अगर 40 रुपे करने वह कहते हैं करना मैं चावल लेकर दोर पर आम आदनी को दे रहे हैं उजवला योजना के अंदर हम गैस दे रहे हैं और अगर हम इतनी वेर्फेर के वह सारी के सारी कि करता करना चाहते हैं तो आप पहले बाकि में कहते हैं कि एकसाइस ड्यूटी कम करेंगे उसे अगली बार आप कहते हैं कि बाकी सुधाई हम बढ़ा रखी है तो आप महंगी जो तेल की कीमत हो रखी है बढ़ रखी है उसको आप जस्टिफाई कर रखी है अप जस्टिफाई कर रखी है जस्टिफाई जब तक कीजिए गा तो कीमत कम कैसे करेंगे फिर एकसाइस ज्यूटी को कम करना सरकार कैसे चाहेगे कि जोती जी हमारी हमारी करौर्मेंट की कहीं भी प्रियोर्टी यहां पे जिसी जरूरत है वहां पे सुझ हमारी मिले आद्स की सब्सकों जरूरत है तो हमारी गवत्यार आदम्में है और आदम भूख को द्रॉट है थेलगे वाहत हो succeed सब्सक्राइब कर दिखाए उसके बाद कॉंग्रेश सवाल करें सरकार से अर्यान से भी जादा है केंदर सरकार में 73 रुपे जब तेल दे रही है तो 35 रुपे उसके टेक्स है तो सबसे पहले वोकम कर देंगे अब जोती जी एक बड़ा जोती जी मैं एक बहुत बड़ी का कितना असर होगा पूरे देश पे आएंगे जोती जी मैं एक बड़ी इन जनुका पंकिर आएंगे एक रिपोर्ट दिखा देते हैं दर्शकों को कि किस तरह से 14-28 में तक तेल की और डिजल की केमेते बढ़े हैं और ये तेल का खेल क्या है इस रिपोर्ट के जरिया आप समझे पेटोलियों मंतरी धर्मेंदर प्रधान ने एक बार फिर से ये दोहरा कि पेटोल डिजल पर लगाम लगाने के लिए 27 समाधान के लिए लंबी आवधी की रणनीती बनाए जा रही है पेटोल डिजल को जेस्टी के दारी में लाना भी इन उपायों में शामिल है एक साइस जुटी में कटोती के सवाल पर जवाब देने से उन्होंने साफ इंकार कर दिया जोले अब आपको बताते ही कि आख है दिल्ली शेहर के अलावा मुंबई में पेटोल के सोवार को क्या रेट थी और इनमें कितना इसाफा 14-28 मैं तक हुआ दिल्ली की बात करें तो सोवार को दिल्ली में पेटोल 28-27 पैसे में बिका और वहीं चोड़ा से 28 मैं तक इसमें 3 रुपे चोसक पैसे का इसाफा देखने को मिला मुंबई की बात करें तो ये रेट पुरे देश में सबसे जादा है मुंबई में 68 रुपेई 8 पैसे के रेड पर पेटरोल बिका है और वहीं 14-28 महित तक इसमें 3 रुपेई 60 पैसे इसाफ़ा हुआ और इसी तरह 15 दिन में डीजल में 3 रुपे 47 पैसे का इसाफ़ा हुआ है दिल्ली में सुमवार को डीजल 99 रुपे 17 पैसे में बिका और वहीं 14-28 महीं तक 1 लीटर पेट्रोल में 3 रुपे 24 पैसे का इसाफा हुआ और वहीं मॉंबई में 13 रुपे 64 पैसे पर 1 लीटर डीजल भी का तो वहीं 3 रुपे 44 पैसे का इसाफा 14-28 महीं के बेच देखने को मिला अब आप ये भी समझे कि 78 रुपे 27 पैसे लीटर पेट्रोल में 46.14 फिजदी टेक्स कैसे शामिल हो जाता है तो डीलर का प्राइस होता है 38 रुपे 51 पैसे एकसाइस ज़ुटी यहां पर लगाई जाती है 19 रुपे 48 पैसे जो कि केंदर सरकार के ओर से एकसाइस ज़ुटी ली जाती है इसमें डीलर का कमिशन 3 रुपे 64 पैसे शामिल है वही वैट 16 रुपे 64 पैसे होता है जो कि राज्जे सरकार लगाती है अब कुल मिलाकर दिल्ली रेट पर अगर देखे तो ये पेट्रूल का जो प्राइस है वो 78 रुपे 27 पैसे प्रति लिटर हो जाता है और इसी तरह 69 रुपे 17 पैसे लीटर डिजल में 36.86 फिज़ी टेक्स शामिल होता है इसमें डीलर प्राइस 41 रुपे 14 पैसे होता है अब कुल मिलाकर डीजल का प्राइस डिल्ली रेट के हिसाब से 79 रुपे 17 पैसे होता है अब इस तेल के खेल को समझ बाना सभी के लिए आसान हो गया है और ये बखुबी सरकार भी जानते है अब दबाव सरकार पर है लेकिन सवाल ये है कि क्या सरकार तेल कंपनियों पर दबाव बना कर पैट्रोल डीजल के दामों में कटोती करवा पाएगी क्या फिर क्रूड ओल के कम होने का इंतिजार सरकार को और भी करना है टीम खबरे अभी तार करनाटक चुनाव में जस तरहां से स्थिर नजर आई तेल की जो दाम नकी बढ़े उसको लेकर विपक्ष हमलावर रहा गुपता साब अगर जीस्ती में शामिल कर दिया जाए सबसे ज्यादा टेक्स भी लगा दिया जाए उसके बावजूद भी 25 जो रुपे हैं उसकी कमी रहेगी कीमत में क्या आप लूग कभी जेस्टी में शाविल करने पर फैसला करेगे या विचार करेगे जियोती जी मैं ब्रेक से पहले यही बात करना चाहरा था कि ध्रमेंदर प्रदान जी और अरूम जेटली जी जो उसमें फाइनांस मिनिस्टर है उन्होंने फ्लोर और डिजल के प्राइजिस को जेश्टी के अंदर लाना चाहते हैं और आप लोग सबसे ज्यादा विरोध करते हैं किरपया आप पब्लिक ली बोल के दखाएं कि कॉंगरेस इसको स्पोर्ट करती है जेश्टी में लाने के उपर तो हम लेके आने को त्यार है यह जो यह पक नहीं आप लेकिन सुर्जवाला अगर कहेंगी तो उनी पोटी सरकार वैसना लेगी आपने आप आप लेकर सकते हैं कि आप लुख पर देश के साथ लिए यह जन्था के साथ कितना मजाख है इस अद्टा कोले आप प्र दिसीजन दीजिए आप लिए आपने मजाद पनोग आप सुर्जेवाले जी का बात दे रहे हैं, मैंने बताया कि आप रिकॉर्ड उन्होंने स्टेटमेंट दिये है कि आप पेट्रोल जेसल के दाम कम केजिए तब आप करते नहीं है उनकी मानरी जी जी आप कहते हैं तो अपना प्राइस करेंगे तो आप प्राइस के लिए गोवर्मिंट आप बतागी करते हैं तो आप कपड़े निकाल के खड़े हो जाते थे अब आप दोरी शौलोड के बैठे हुए करें तो क्या मोदी सरकार देश की जनता को राहत नहीं देगी और अगर राहत नहीं देगी तो यह कहा जाएगा कि चुम्ति सुर्जेवाला देश की जनता के सामने यह नहीं कहते कि पेट्रोल डीजल को जीस्टी में शामिल कर दीजिए आपने प्राइस कम कर दीजिए नंबर तो क्या है निती आयोग ने सरकार को कहा है कि वैट को 15 फिसदी अगर कम कर लिया जाए तो राहत मिल सकती है उस इतना असर होगा राजी सरकार होगा देखे रेविन्यू पर तो डेफिनेटली असर होगा तो कि अगर वह वह वैट कम करते हो उनका रेविन्यू तो डाउन आए गया जैसा आज सीम केरला ने जो पी विजन ने जो डिसीजन लिए उनको 509 क्रोड का घाटा है तो ऐसे हिट तो सरकार को लेने ही पड़ेंगे चाहिए वो स्टेट गवर्मेंट सेंटर है क्योंकि जो ये प्राइजिस है ये एफेक्ट कॉमन मैन को कर रहे हैं ठीक है ये कहते हैं कि अपने गयास के क्नेक्शन फ्री दिये तो पैसा तो यही से निकाल रहे हैं बिल्कुल जो ये जितन सब्सक्राइब करेंगे कि अपना रेवेल्यू बढ़ाने के जो कर सकती है नेशनल पार्टी कभी नहीं करेगी तभी लोगां के आधकल इच्छे हैं कि रीजनल पार्टी स्टेट में रुचे सेंटर में कोई भी पार्टी जो रिजनल पार्टी को सहयोग देती हैं क्या वो रीजनल पार्टी का लोगों से लगा होता है तब ही केरला ने किया ना यी जो रीजनल पार्टी जिनकी बात कर रहे हैं केरला में वो आपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है एक स्टेट के अंदर अस्तित्व ने लोगों की लड़ाई नहीं लड़ रहे गुप्ता साथ जुकि पीजेपी वर्चसु की लड़ाई नहीं लड़ रही तो क्या आम आधुरी की जय बैसे ही काटी जाएगी और बेके बाद भी सवाल होंगे कि आखर सरकार की मजबूरिया का है इस पर भी चर्चा कर लेगी तो हम चर्चा कर रहे हैं पेटोर डिजल की बढ़ती कीमतों को लेकर की आखिरकार एक पैसे का मजब क्या गया क्योंकि जैसे ही सुभा देश की जनता उठती है तो उन्हें मालुम होता है कि साथ पैसे 56 पैसे सस्ता हुआ लेकिन टेक्निकली गडबड़ी बताकर उसके बाद कहा जाता है कि एक पैसा ही कम हुआ है वो टेक्निकली को दिक्कते थी तो तमाम जो मेहमान वारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें चर्चा करें पंकज गुपता जी आपके पास ही आना चाहेंगे गड़करी साहब लग तो जो पेट्रोल में पराईज हो रहा है वो पैसा कोई गबन या घृटालों में जो कांग्रेस की प्रीइस गोर्णाneath तरौ को डीश की डिफेल्मेंट न सब्सक्राइब बन रही है आप जन्ता मिडल क्लास पूरी चरह से लिए हैं उसको जस्टिफाई कर देंगे कि विकास करवा रहे हैं कहां कहां से और कितना टेक्स सरकार लेगी और टेक्स प्राफ गभी बड़ा सवाल कर यह लेकि जोती जिए अगर हम स्कूरियो में बैड कर यह कहते हैं ऑम आदमी कर श बनेगी उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं उसमें कोई दुराएं ने लेकिन आम जनता परिशान है वो सडकों पर भी आई है तेल की कीमत कम की जाएं यह गुहार लगाई जा रहे हैं यह उसके बाद आप गम भरेंगे कि हम विकास करवा रहे हैं नी जोड़ा इस बाद का जवाब हम ले लेंगे करनाटिक चुनाव के दौरान 20 दिन तक लगा आचार तेल की कीमत बढ़ती नगी है भारत में वो कैसे पोसिबल हुआ अगर तेल की कीमत आखे तो आप मेंसे एक कोशन मैं भी आप से पूस्ता हूं कि करनाटका में अगर इतना कुछ होने के बाद भी तेल अगर आप कहते कि लोग परशान है तो करनाटका में बीजेपी अगर मैं कि चालीस उपे वाला चावल अगर दोरवे में दे रहे हैं अगर हम गया से तौपी उसके सर कर रहे हैं करनाटक चुनाओ तरचव एंकल चुनाओ कि आपको तौपी उप्छाम नुत है तौपी समय आपको बिल्कुल खाता है और आज फूद इंफलेशन आल-टाइमलयशन अर आप कहते हैं आज चांगर जी आज फूद इंफलेशन। करनाटक चुनाओं के दुरान जस तरह से तेल की कीमते पूरी कंट्रोल में रखी नखी बढ़ी उसके बाद गुटता साथ पैनल पर ये कहते हैं कि वोट हमें ज्यादा मिला इसका मतलब जरता परिशान ही नगी है तेल की कीमतों को लेकर यही तो हस्यासत बात है कि इनोंने मजाग बना के रखा हुआ है ये कंपनियां के साथ इनकी मिली भगत है जो बार-बार कहते हैं कि कोई ऐसा वो नहीं साबित हुआ तो रोज रोज सब्सक्राइब इन लोगों को विकास में नजरा रहा है तेल के लिए बात कर रहे हैं अगर इनकी दोगली लिती है जोती जी इनोंने अपने टाहिम में गोटाला नहीं किया इनकी आप लोगों के पास मोगा है अगरी पास नहीं को पता है पंजाब में वेट कम करके दिखाईए आप मोदी सरकार को कहिए कि एकसाइज जूटी आप लोगों ने कपे लिए ब्राबर अब लेड़ा रे अपट पर ले इस लेड़ा ब्राबर अप्र से पहले जोटे ज़िए शुचल मीड़ी पर जाता है तो पंजाब का उधान की क्यों नहीं देते बिल्कुल दिया जाएगा अब ही बात के लिए दिए जेंगा इन लोगों ने आपने कारे कार में कभी विका और परचार से आपके कारिकाल में क्या कंपनियों के हाथों में नहीं दिया गया है। परचार से आपके कारिकाल में अपने परचार किया जाए है। तकरीबन एक सो बारा से तो दो जार चौदा से तो उसी साफ से अपके के में ते आपको मालूम होगी कितने आज पर बात मत किजेगा उस पर नहीं आ रहा है। पर उसी जाना चाहते है। तकर्चे तेल की कीवतों में अंतरास्त्री बाता है। पर उसकी इंप्लिमेंटेशन नहीं है। इसका आगे कोई समाधान नहीं है। कोंगरस के जो प्रेजिदेंट है राहूल जी है वो एक कहते हैं मैं चैलेंज़ बता हूं चैलेंज के मुझ करके दिखाए अगर उसकी कोई निचे मानता ही नहीं है तो चैलेंज देने की जूट नहीं है वो तो इटली चले आप से पर्मिशन लेनी परेगा और वह कम चब रहे हैं लोगों की बात है लोगों को यह है के वर रीजनल पार्टी ही उनका भला कर सकती है लेकिन जब तक गटबंदन नहीं होगा या रीजनल पार्टी नहीं होगी तो इनका कोई हाली नहीं के साथ है लेकिन हम यह कह रहे हैं जब एक आजमी चैलेंज करने के लिए बहुत बहुत है सब्सक्राइब कर सकते हैं जो रिजनल जो पार्टी है क्या उनके पास रवेन्यू के अतिरिक कोई सोर्स है अतिरिक कोई वेकल्प है लोग कर लेंगे कर लेंगे कि विकल्प आप लोगों के पास क्या नहीं है विकल्प हमारे पास जब ओंपर गाय चुटाला जी की सरकार्थी भुड़ा डिपार्टमेंट में उन्होंने ये क्लियर कर दिया जो प्राने स्कूल की साइट्स हैं कोई सोसी साइट है ओल्ड कोड्स की हैं आप इनक परभाई कर लेंगे हैं और परभाई होगी होती है परभाई कि अपने बाती है तो गटाते हुए इत्मा सोचना के उसारा है कामल जी यह एक इस देश की तराजदी है कि हम लोग इस पेट्रोल के विशे पर भास करते है जिपि यह विशे बहस का होना है जिए था पेट्रोल ही साइट्रोल को प्रभाविक करता है तो आप लोग जिमीदार कमेंगा जिमीदार कमेंगा लिए अटनी वेर्फेर्स की जो वर आम जजाए हैं हम बे बुनियादी मुद्दा लेकर नहीं बैटी हैं रहात के तक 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 करेंगे तक करेंगे। मैं जोती जोटी जोटी जी दिए, लेकर अब तक लगातार एक्साइस जूटी आप पनाते ही आप आप अपरीशेट करेंगे आपरीशेट करेंगे रहा है तो वोत में किया दिती नहीं तो क्या है कि जरता परशाद होती है एक पैसा है तो हम लोगों ने तो कुछ मीनिए किया उन्हों तो आप क्या चाहिए गुपता जी कैसे रहते हैं कि रेकोड पर ले जाए पैट्रोल डिजल को चुनाम नज्जेक आए जाने से कुछ निया यह आंतराष्ट्रिय जो प्रस्तिति यह उटकं रहा है सरींसाब अगर मैं गलत नहीं हूं तो पिछले दो हफ्तों की बात कर लिजाए डॉलर के मुकाबले रुपया जोखे वो मजबूत हुआ है तो लात्मक रूप से सुधार भी हुआ है अब बहुत ज्यादा सुधार की उमीद करते रखेंगे गुप्ता साथ देखिये का बात को सुधार की तेकिंग करते हैं रुपया में बहुत सारे फैक्टर है उसकी जो जो की मजबूती और उसकी का एक का में जूट वो लो लोगों को बैकाओ सब्सक्राइब करें तुलात्मक रूप से भारत में दाम ज्यादा क्यों वो उसी वज़े से है कि हमारे टेक्सिस उनको भी उसी डॉलर उसी रेट पर मिल रहे हैं जो प्रति बैल डॉलर है सभी देशों को उसी पर बिल रहे है गुपता जी हम नेपाल को पेट्रोल डिजल दे रहे हैं तर प्रदेश में तसकरी हो रहे हैं आपको मालूम है अगर हम सिर्फ पेट्रोल डिजल की बात करते हैं भारत एक इतना विशाल कंट्री है उसको अप अरे निपाल, शीरलंका, बुटान से किस तरह करेशन हो गेते हैं गुपता साब शीदे से जवाब हुजा है अपको मालूम है ना बता रहे हैं इसको छोड़ देशा है आप क्या करें आप यह हमारी पॉलिटिकल अंतर राश्ते संबंदों को रखने के लिए हमें बुटान को शिरलंका को अरे सब्सक्राइब करते हैं कि भले ही कीवते हमें बराबर मिलती हैं बाकी दक्षिनेश्याई देशों के उसके बावजूद भी हम महगा तेल दे रखे हैं आप अगर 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 आप कंग्रिस पे जलिए आप पाकिस्तान या किसी और की इंडियन करंसी मे अगर आप अगर आप अगर अगर एक अच्छी चर्चा होई यही मानते हैं लेकिन सरकार पर दबाव बने और सरकार सोचे कि वाकवी में मादमी काफी परिशानिये से जूज रहा है क्योंकि पर डिजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं अलकिल बड़ी बात में आज के लिए इतना ही बीजिए जासर नमस्कार झाल झाल